ओबीसी के राजकीय आरक्षण पर सुप्रीम कोर्ट द्वारा स्थगिति के आदेश दिए गए हैं। सुप्रीम कोर्ट द्वारा जो आदेश दिए गए हैं उसे राज्य सरकार जिम्मेदार है, ऐसा भाजपा का कहना है। इसलिए आज पूरे राज्य में भाजपा की ओर से महाविकास अघाड़ी सरकार के विरोध में आक्रोश आंदोलन किया गया। उसी तर्ज पर शहर में भी संविधान चौक पर आक्रोश आंदोलन किया गया। इस दौरान राज्य सरकार विरोध में नारेबाजी की गई। ओबीसी आरक्षण को स्थायी रूप से कमजोर करने और राजनीति में ओबीसी के अस्तित्व को समाप्त करने की ठाकरे सरकार की योजना सुप्रीम कोर्ट के फैसले से सामने आई है कि ऐसी कड़ी टिप्पणी भाजपा विधायक कृष्णा खोपड़े द्वारा की गई है। स्थानीय निकायों में ओबीसी उम्मीदवारों के लिए आरक्षण के गंभीर मुद्दों को जानबूझकर हेराफेरी करने वाली ठाकरे सरकार ने ओबीसी समुदाय के साथ विश्वासघात किया है। सुप्रीम कोर्ट ने राज्य के स्थानीय निकाय चुनावों में ओबीसी के लिए आरक्षित 27 प्रतिशत सीटों के लिए मतदान स्थगित कर दिया है। ओबीसी के आरक्षण को बहाल करने के लिए इस समुदाय के राजनीतिक पिछड़ेपन को साबित करना जरूरी था, लेकिन ठाकरे सरकार ने ऐसा नहीं किया और ओबीसी के राजकीय आरक्षण पर स्थगिति आई है और इसीलिए आज पूरे राज्य में भाजपा द्वारा आक्रोश आंदोलन किया गया। उसी तर्ज पर आज शहर में भी बीजेपी द्वारा आक्रोश आंदोलन किया गया।
ओबीसीच्या सत्तावीस टक्के आरक्षणावर कालच त्यांनी स्थगिती दिली. या अगोदर सुद्धा हायकोर्ट असेल, सुप्रीम कोर्ट असेल, यांनी वारंवार राज्य सरकारला सूचित केलं होतं की आपण इम्प्रूव्हमेंट डाटा या तु तुम्ही तयार करा आणि तो आमच्याकडे सबमिट करा. परंतु हे राज्य सरकारचे मंत्री, उद्धव ठाकरेच्या तिकडम सरकारचे मंत्री या सगळ्याले कोणत्याच कामामध्ये इंटरेस्ट नाही आहे, चाहे तो ओबीसीवर अन्याय असो की कोणत्याही समाजावर अन्याय असो, अशा प्रकारची भूमिका या राज्य सरकारने घेतली आहे. आणि आपण पाहिलं असेल का राज्यामध्ये बावन्न टक्के हा ओबीसी समाज आहे आणि या ओबीसी समाजाच्या सत्तावीस टक्के आरक्षण हे कायद्याने नियमाने त्यांना आजपर्यंत भेटत होतं, परंतु या उद्धव ठाकरे सरकारने तेही आरक्षण रद्द करण्याचं प्लॅनिंग केलं आहे. आणि म्हणून वारंवार हायकोर्ट असेल, सुप्रीम कोर्टाने सांगितल्याप्रमाणे सुद्धा ते कार्य करत नाही आहे. इतकी घमंडी सरकार हे झाली आहे का या सरकारच्या आता काय करायचं आहे हा जनतेच्या समोर प्रश्न आहे. आणि उद्या येणाऱ्या महानगरपालिकेच्या निवडणुकीमध्ये जोपर्यंत सत्तावीस टक्के आरक्षण मिळत नाही तोपर्यंत ह्या निवडणुका घेऊ नका, अशा प्रकारची भारतीय जनता पक्षाची भूमिका आहे. आमचे नेते देवेंद्र फडणवीस साहेबांनी वारंवार सांगितलं आहे, मागच्या वेळेस बी निवडणुका घेण्याच्या अगोदर सुद्धा सांगितलं होतं, अशा प्रकारचे अध्यादेश काढणं हे कायद्याने चूक आहे, तरीसुद्धा त्यांनी अध्यादेश काढला.
इस आक्रोश आंदोलन में भाजपा के विधायक कृष्णा खोपड़े, बीजेपी ओबीसी सेल के अध्यक्ष सरडे एवं पदाधिकारी, कार्यकर्ता बड़ी संख्या में उपस्थित थे। इस दौरान आंदोलनकारियों द्वारा राज्य सरकार के विरोध में नारेबाजी की गई।